Hey guys welcome back to my channel myself Archana my simple parlour blog channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ वेलकम करती हूँ। सो गाइस आज मैं बहुत दिनों बाद आप लोगों के साथ और एक लॉन्ग वीडियो शेयर करने आई हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि मैं अपने पार्लर में बहुत ही इजी वे में कैसे hair cut करती हूँ। सो, आप लोग वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ लास्ट तक देखिएगा। सो गाइस आज मैं जो hair cut करने वाली हूँ ये है U shape hair cut. बहुत ही इजी वे में करूँगी। आई होप आप लोगों को ये वीडियो बहुत बहुत अच्छा लगेगा। सो गाइस आप मेरे क्लाइंट के हेयर देख ही सकते हैं कितने लॉन्ग थे, तो इनको अपने हेयर को शॉर्ट करवाना था, इसीलिए मैंने उनसे पूछ के कि उनको कितना शॉर्ट करवाना है उस हिसाब से मैंने पहले ही हेयर को कट करके रख लिया। अभी मैं अच्छे से हेयर को टैंगल फ्री कर रही हूँ और बालों को मैंने गीला कर लिया है। सो आप लोग वीडियो को देखते रहिए कि मैं कैसे करती हूँ। सो गाइस सबसे पहले मैंने मिडिल सेक्शन उठाया है जो कि आप देख रहे हैं, अच्छे से कोम कर रही हूँ और जो भी अनइवन दिख रहा है उसे मैं कट करके एकदम बराबर कर रही हूँ, जैसे आप देख रहे हैं। तो ये हो गया हमारा गाइडलाइन। तो यहाँ से मैं थोड़ा-थोड़ा हेयर लेके दोनों साइड में यू शेप दूंगी। आप लोग वीडियो को अच्छे से देखिए। तो देखिए मैं थोड़ा सा हेयर इधर से ली हूँ और थोड़ा सा जो मैंने कट किया है अभी वहाँ से ली हूँ।
ये हेयर को मैं अच्छे से कोमिंग करूँगी गाइस। कोमिंग करते हुए दोनों उंगली के बीच इसको ग्रिप करूँगी और जो भी आपको हेयर एक्स्ट्रा दिख रहा है उसे आपको कट करना है। है ना कितना आसान। इसी वे में मैं सारे hair cut करती हूँ। जितना भी आसान टेक्निक्स है उसी में मैं hair cut करती हूँ और आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ।
अभी मैं क्या कर रही हूँ गाइस, जो भी मुझे एक्स्ट्रा दिख रहा है उससे मैं कोमिंग करके अच्छे से ट्रिम कर रही हूँ। थोड़ा सा तिरछा तरीके से कर रही हूँ जो कि आप देख रहे हैं। जो भी एक्स्ट्रा है उसे कट कर दिया। अभी मैं क्या करूँगी, जो कटा हुआ हेयर है उसे लेके और सामने से थोड़ा हेयर लेके मैं कट करूँगी और हेयर को थोड़ा फेस के सामने की तरफ ले जाके करना है। इसी से ही हमारा यू शेप होगा, है ना कितना आसान। आपको थोड़ा-थोड़ा हेयर लेना है और फेस के सामने की तरफ आपको ले जाना है और फिर आपको कट करना है। अभी मैं क्या करूँगी, फिर से कटा हुआ हेयर लूँगी, लेके सामने से हेयर लेना है और देखिए मेरा हैंड मोमेंट मैं सामने की तरफ ले जा रही हूँ और जो भी एक्स्ट्रा दिख रहा है उसे मैं कट कर रही हूँ। और आप लोग देख ही सकते हैं पीछे से हमारा कितना सुंदर यू शेप बन रहा है और वो भी इतना इजी तरीके से। आप भी घर पे इस तरीके से कर सकते हैं। अगर आप वीडियो को अच्छे से देखेंगे, समझेंगे, एक बार की जगह दो बार देखिए, चार बार देखिए और आपको अच्छे से आ जाएगा। और अभी मैं क्या करूँगी गाइस, जो भी एक्स्ट्रा दिख रहा है उसे मैं ट्रिम कर रही हूँ हल्का हल्का।
जो भी एक्स्ट्रा दिख रहा है, बस इसी तरीके से करती ही जाऊँगी। सेम प्रोसेस हमें दूसरे साइड पे भी करना है गाइस, कोई अलग कुछ नहीं करना है, बस सेम प्रोसेस हमें दोनों साइड पे ही करना है। अभी मैं सामने में जो भी हेयर है उसे भी मैं कट कर रही हूँ। देखिए एकदम मेरा हैंड मूवमेंट को आप नोटिस करिएगा, क्योंकि इस हेयर पे हैंड मूवमेंट्स को नोटिस करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसी से ही हमारा यू शेप बनेगा। तो एकदम सामने की तरफ ले जा रही हूँ, आप लोग देख ही सकते हैं। सामने की तरफ ले जाके गाइस फिर जो हमारा एक्स्ट्रा हेयर है गाइडलाइन को ध्यान में रखते हुए उसे कट करना है। इसी तरीके से आपको करना है और आप लोग हैंड मोमेंट्स को अच्छे से नोटिस किए होंगे, इसी तरीके से आपको करना है। आप लोग प्रैक्टिस करेंगे तो आप सबको भी बहुत अच्छे से hair cut आएगा, क्योंकि बहुत लोगों को hair cut करना बहुत ज़्यादा टफ लगता है। सब कुछ कर लेते हैं लेकिन hair cut करने में थोड़ा प्रॉब्लम हो जाते हैं। आप अगर मेरे वीडियोस देखेंगे तो मैं आप लोगों के साथ बहुत ही ईजी वे में बहुत सारे hair cut शेयर की हूँ। आप लोग चाहे वो मेरा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। ओके गाइस, अभी मैं दूसरे साइड पे आ गई हूँ। सेम तरीके से करूँगी। जो हमारा मिडिल का हेयर है जो मैंने पहले काटी थी, वहाँ से थोड़ा सा हेयर लेके और कान के सामने से हेयर लेके मैं कट कर रही हूँ। देखिए कितना अच्छे से यू बन रहा है, क्योंकि मैं मेरा हैंड मूवमेंट्स एकदम सही है, क्योंकि मैं सामने की तरफ हेयर ले जा रही हूँ, जो कि आप देख रहे हैं। अच्छे से सामने की तरफ लेके जाना है और कोमिंग बहुत अच्छे से करना है गाइस। कोमिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके हेयर पे टेंगल रहेंगी, फिर आप अगर फाइनल जब कोमिंग करेंगे तो अंदर से आपका हेयर निकल के आएगा, इसीलिए कोमिंग अच्छे से करना है। सो गाइस सेम तरीके से मैं थोड़ा थोड़ा हेयर ले रही हूँ, जो हमारा गाइडलाइन है उसे लेके और सामने से थोड़ा हेयर लेके कट कर रही हूँ। जो भी एक्स्ट्रा दिख रहा है, जो शॉर्ट हेयर है वो हमारा गाइडलाइन है और जो भी एक्स्ट्रा हेयर है उसे हमें काटना है। बस इसी से हमारा यू शेप बन जाएगा और इतना इजी वे में बन जाएगा। आप लोगों को ये hair cut इजी लगा कि नहीं ज़रूर कमेंट में बताना, तभी मुझे पता चलेगा और मैं धीरे-धीरे और भी नए-नए टेक्निक्स पे, इजी टेक्निक्स पे आप लोगों के साथ hair cut का वीडियो शेयर करूँगी। और ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो आप लोगों को क्या करना है आप लोगों को पता है ना, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को बहुत बहुत शेयर करना है गाइज। और ये काम आप लोग अभी कर दो, आप लोग बाद में भूल सकते हो। अभी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और हो सके तो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। ओके गाइज, और अभी मैं फ्रंट का थोड़ा सा लेयर करूँगी, लेयर काइंड ऑफ। तो आप देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, क्योंकि मेरे क्लाइंट को थोड़ा सा आ, सामने से आ, लेयर का लुक चाहिए, लेयर फेदर टाइप्स चाहिए। तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा हेयर लेके मैं अपना गाइडलाइन ले रही हूँ। आप लोग भी सेम इसी तरीके से करना, ऐसे बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाते हैं। अभी मैं क्या करूँगी, थोड़ा थोड़ा हेयर ले रही हूँ और हैंड मूवमेंट्स देखिए थोड़ा सा तिरछा करके आपको सीजर को भी तिरछा रखना है और आपको हेयर को कट करना है। एकदम आसान है गाइस, एकदम आसान है। वीडियो को आप बस ध्यान से देखिए, बहुत ही ज़्यादा इजी है। आप लोग अगर एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे ना, आप लोगों को आराम से आ जाएगा।
ये सारे हेयर कट्स आराम से आ जाएगा। तो सेम तरीके से मैं करती जाऊंगी। और गाइस शुरू में जो आप देखें कि मैंने इतने बड़े हेयर को कट कर दिया, वो मैं अपने मन से नहीं की हूँ गाइस। आप लोगों को पता होगा मैं कभी खुद से क्लाइंट का हेयर शॉर्ट नहीं करती हूँ। क्लाइंट का रिक्वायरमेंट होता है कि उनको हेयर शॉर्ट करना है, लॉन्ग करना है, बस मैं उसी को फॉलो करती हूँ गाइस। मैं कभी कोई क्लाइंट के हेयर अपने मन से छोटा नहीं करती हूँ गाइस। और मुझे खुद से भी हेयर छोटा करना पसंद नहीं, लेकिन अगर अपना मेरा क्लाइंट बोलते हैं कि मुझे हेयर को शॉर्ट करना है, तब मैं कुछ नहीं कर सकती। मुझे क्लाइंट का जो भी पसंद है उसे ही मानना पड़ेगा गाइस। तो ये है फाइनल लुक। ज़रूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना गाइस। Bye bye.